वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल स्कॉलर्स अकैडमी मैथ्स भाई संजैसर यह अलजिब्रा का पार्ट सिक्स है इससे पहले पांच वीडियोज अलजिब्रा के डाउन्लोड किये हैं हमने तो इससे पहले इसको देखने से पहले आप पांचो वीडियोज देखीएगा तब अलजिब्रा अच्छे से समझ में आएगी यह मेरा प्रोच है ऐससे 2017 के लिए आपको अडवांस मैथमेटिक्स पढ़ाना तो देखते हैं आज हमारा पहला वीडियोज सारी पहला कुश्चिन इसका एक फॉर्मूला है एकवल टू हाफ A माइनस B होल स्क्वार प्लस B माइनस C होल स्क्वार प्लस C माइनस A होल स्क्वार ब्रैकट इकवल टू 1 बाइ 2 A माइनस B 997 माइनस 998 घटाएंगे तो कितना आजाएगा माइनस का 1 होल स्क्वार प्लस यहां से B माइनस C 998 माइनस 999 यह भी सब्टाइट करेंगे तो माइनस का 1 आजाएगा होल स्क्वार चीके फिर C माइनस A होल स्क्वार 999 माइनस 997 तो आजाएगा 2 प्लस 2 होल स्क्वार ब्रैकट क्लोज एकवल टू 1 बाइ 2 1 प्लस 1 प्लस माइनस का होल स्क्वार प्लस होगा 2 तो जा 4 1 बाइ 2 इंटू आड करेंगे 6 2 3 जा 6 इकवल टू 3 यह हमारा फाइनल आंसर है तो आप्शन नमबर 2 इस करेक्ट ओकी इसका भी फार्मूला होता है इसका भी फार्मूला होता है एकवल टू X plus Y plus Z 1 by 2 A minus B whole square plus B minus C whole square plus C minus A whole square bracket close sorry X Y Z है इसलिए यहाँ पर क्या आजाएगा X minus Y और यहाँ पर क्या होगा Y minus Z यहाँ पर Z minus X आजाएगा ठीक है तो value रख लीजिए इकवल टू X plus Y plus Z 992 वे 1000 और 1001 तीनों सीरियल नंबर है मिडल नंबर कौन सा है 1000 इसलिए अगर कोई तीन नंबर लगातार है तो मिडल नंबर अवरेज होता है इसको तीन से मड़ पाई कर देंगे तो कितना आजाएगा 300 सॉरी 3000 ठीक है इंटू X माइनस Y होल स्क्वाइर X माइनस Y 999 माइनस 1000 माइनस का बन आजाएगा बर 2 भी है यहाँ पे होल स्क्वाइर प्लस माइनस 1 होल स्क्वाइर प्लस Z माइनस X यहाँ पे Z है तो Z माइनस X यह आजाएगा 2 2 का होल स्क्वाइर 3000 बाई 2 इंटू यहाँ से 1 आजाएगा प्लस 1 प्लस 2 तो जाब 4 इक्वाइर टू 3000 बाई 2 इंटू 6 2 थी जा 6 3 थी जा 9 देकि 9000 आजाएगा फाइनली तो आप्सन नमबर कौन सा करेक्ट है 1st हवहом थी जाइन्यू यह एक एक प्लेट तर्म अगर हम 0 माल लें इस complete term को 0 माल ले और इस complete term को 0 माल ले तो 0 प्लस 0 प्लस 0 कितना? 0 ही आएगा जो कि satisfy करता है लेकिन ये 0 होगा कब? जब x की value प्लस 1 होगी y की value प्लस 3 होगी और z minus 6 ये completely 0 कब होगा? जब z की value प्लस की 6 होगी तो ठीक है? x, y, z की value हमें पता चल गई तो कितना आएगा? 1 प्लस 3 प्लस 6 आइड करें कितना? 10, option number कौन सा correct है? second अब देखी, if 3 to the power x minus 3 to the power x minus 1 equal to 18 हमें find करना है x to the power x तो सबसे पहले हमें x की value find करनी होगी इस observation से ठीक है? 3 to the power x minus 3 to the power x into 3 की power minus 1 equal to 18 ऐसा कर सकते हैं? क्योंकि multiply में power adds होती है finally क्या आ जाएगा? 3 to the power x minus 1 अगर हम multiply कर दें वही term आ जाएगा? ठीक है? तो अब हम common ले लेते हैं 3 to the power x 1 minus 3 to the power minus 1 equal to 18 देखिए अगर a to the power minus m दिया है formula तो इसका solution क्या होता है? 1 upon a to the power plus m कोई भी number exponent form में उपर से नीचे और नीचे से उपर जाने पर उसके sign change हो जाते हैं इसलिए अब क्या हो जाएगा? 3 to the power x 1 minus यहाँ पर क्या जाएगा? इस formula के according 1 by 3 3 की power 1 रहेगा जो की उतनी ही value आएगी equal to 18 3 to the power x into 3 1 is a 3 minus 1 2 by 3 equal to 18 3 to the power x equal to 18 into 3 by 2 2 9's are 18 3 to the power x equal to अब 9th रिज़ा 27 इसको exponent form में लिखेंगे तो 3 की power 3 दोनों में आधार equal है x लिए x equal to 3 आजाएगा तो find करना है x to the power x 3 to the power 3 equal to अब अप्शन अब टर्ड करेक्ट ठीक है मेरा वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करीएगा और अपने फ्रेंड्स दोस्तों को शेयर कर दीजीगा और अभी तक कि अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजीगा उसके बगल में एक बेल की बटन होगी उसको प्रेस कर दीजीगा जितने भी नए वीडियोज SST के लिए हम डालेंगे वो आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करेगा थैंक यू बच्चों